नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम एक नया टॉपिक प्रारंभ कर रहे हैं, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, फ्रांस की क्रांति। फ्रांस की क्रांति दुनिया में एक बहुत महत्वपूर्ण घटना के रूप में देखी जाती है। फ्रांस की क्रांति से दुनिया को तीन मैसेज मिले: स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, भ्रातत्व जिसको कहते हैं, ब्रदरहुड जिसको कहते हैं। तो फ्रांस की क्रांति को दुनिया के सभी देशों में, वहाँ के इतिहास में इस क्रांति को एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में पढ़ा जाता है। विद्यार्थियों, किसी भी देश में कोई भी क्रांति अकस्मात नहीं होती है। क्रांति तब होती है जब उस देश की जनता मौजूदा राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था के शोषण एवं उत्पीड़न से त्रस्त होकर, परेशान होकर सहन शक्ति खो बैठती है, उसका धैर्य जवाब दे जाता है। तब जन असंतोष, जनता का असंतोष बढ़ता जाता है, उग्र होता जाता है, उग्र से भी उग्रतर होता जाता है और फिर अचानक विस्फोट होता है। फ्रांस की क्रांति भी इसका अपवाद नहीं थी। डॉक्टर जगदीश चंद्र झा एक बड़े इतिहासकार, उन्होंने लिखा है कि फ्रांसीसी राज्य क्रांति इतिहास की सिर्फ एक घटना ही नहीं है, बल्कि एक जीवंत परंपरा है। यह एक ऐसी लड़ाई थी जिसे कई बार लड़ा गया। मसलन 1830 तथा 1848, फिर 1870। ये इतिहासकार जगदीश चंद्र झा ने लिखा है।
देखिए, फ्रांस के बारे में आप जानते हैं विद्यार्थियों, इससे पहले की जो हमने इकाइयाँ पढ़ी हैं, जो जो अध्याय हमने पढ़े हैं, जिन पे चर्चा की है, यह तो आपको विदित हो गया कि फ्रांस यूरोप का एक शक्तिशाली देश था और इंग्लैंड के बाद वह एक महाशक्ति के रूप में उसकी गणना की जाती थी। लुई चौदहवें के शासनकाल में वहाँ पे लुई नाम के अनेक शासक हुए, जिसमें मैं लुई चौदहवें की बात कर रहा हूँ, जिसका समय था विद्यार्थियों 1643 से 1715। तो लुई चौदहवें के शासनकाल में फ्रांस यूरोप में सबसे अधिक शक्तिशाली देश हो गया था, इंग्लैंड से भी ज्यादा। उसने युद्धों के माध्यम से फ्रांस की सीमाओं का विस्तार किया, सामंतों की शक्ति का दमन किया और राज्य की संपूर्ण शक्तियों को अपने हाथों में केंद्रित किया, यानी कि अपने हाथों में ले लिया। राज्य में कोई भी ऐसी शक्ति न रह पाई जो किसी तरह का विरोध कर सकती थी लुई चौदहवें के खिलाफ। परंतु एक और दुष्परिणाम जो लुई चौदहवें के युद्धों का हुआ, वो फ्रांस की अर्थव्यवस्था खराब हो गई। घाटा फ्रांस का जो है वो बढ़ गया, सरकार पर भारी कर्जा हो गया। लुई चौदहवें की मृत्यु के बाद लुई पंद्रहवां ने लगभग 60 इयर्स, 60 साल तक शासन किया। वह स्वयं अयोग्य था, आलसी था, विलासी था और स्वयं तो जो था जो था ही उसके मंत्री भी वैसे ही अयोग्य निकले। और विद्यार्थियों, इतिहास में ऐसा होता है, आ, आप पढ़ेंगे ऐसा कि जब राजा योग्य हुए तो मंत्री भी योग्य और मंत्री भी कर्मठ, मंत्री भी पुरुषार्थी। और जब जब राजा अयोग्य हुए, विलासी हुए, आलसी हुए, व्यभिचारी हुए, अत्याचारी हुए, तो उनके मंत्रियों का आचरण भी वैसा ही हो जाता है। दरबार के विलासी जीवन तथा युद्धों के कारण लुई पंद्रहवें के शासनकाल में फ्रांस की आर्थिक स्थिति निरंतर बिगड़ती गई, परंतु उसने सुधारने का कोई प्रयास नहीं किया।
अब विद्यार्थियों, हम बात करते हैं लुई सोलहवें की। सत्रह से शासनकाल जो उसका रहा सत्रह सौ बानवे तक। लुई सोलहवां फ्रांस में पुरातन व्यवस्था का अंतिम शासक था। लुई पंद्रहवें की मृत्यु के उपरांत सत्रह में लुई सोलहवां फ्रांस का राजा बना। उस समय उसकी आयु केवल 20 वर्ष की थी, 20 इयर्स। उसे फ्रांस जैसे विशाल साम्राज्य का शासन चलाने योग्य जो एक एक ट्रेनिंग होनी चाहिए, एक एजुकेशन होनी चाहिए, एक एक्सपीरियंस होना चाहिए, ज़ाहिर है 20 साल की आयु तक उसको प्राप्त नहीं हुआ था। जब वह राजा बना तो एक भला तथा सद्भावना वाला युवक था। उसकी नैतिकता, कर्तव्यपरायणता भी बढ़ी चढ़ी थी, परंतु उसमें विल पावर, जिसको इच्छा शक्ति कहते हैं, उसका अभाव था। वह व्यक्तियों को परखने की योग्यता भी नहीं रखता था, उसको आदमी की पहचान नहीं थी। अतः वह अपने से प्रभावशाली लोगों की बातों में बहुत जल्दी आ जाता था। उसके शासन के प्रारंभिक काल में वह बुद्धिमान राजनीतिज्ञ तुर्गो के प्रभाव में रहा, परंतु जल्दी ही उस पर उसकी रानी का, जो स्वयं भी एक युवती थी, उसका प्रभाव बढ़ गया और वो फ्रांस के लिए और स्वयं लुई सोलहवें के लिए, सबके लिए बहुत ही, मतलब यूँ कहें कि लुई जो राज परिवार है उन और उसकी जो पत्नी है, प्राणघातक सिद्ध हुआ। फ्रांस के लिए भी बहुत नुकसानदायक सिद्ध हुआ। रानी आंतवानेत, लुई सोलहवें की पत्नी, जिसकी ज़िक्र मैंने अभी किया, वो ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। विद्यार्थियों, लुई के राज्याभिषेक के समय उसकी आयु केवल 19 वर्ष की थी। राजा 20 साल का और जो फ्रांस की रानी महारानी, उसकी आयु 19 साल की। चूंकि यूरोप की राजनीति में ऑस्ट्रिया और फ्रांस की शत्रुता थी, अतः फ्रांस के लोग प्रारंभ से ही इस वैवाहिक संबंध को पसंद नहीं करते थे और वे इस रानी को घृणा की दृष्टि से, नफरत की दृष्टि से देखते थे। यह जो 19 साल की रानी बनी ऑस्ट्रिया की राजकुमारी आंतवानेत, बहुत ही सुंदर थी और बड़ी कॉन्फिडेंट एक महिला, एक उत्साही महिला थी और लुई के विपरीत उसमें बहुत से गुण भी विद्यमान थे, जैसे इच्छा शक्ति उसकी बहुत बड़ी थी।
परंतु उसमें बुद्धि का अभाव था। और इच्छा शक्ति तो थी, लेकिन विवेक का अभाव था। रानी बनने के बाद वह जिद्दी होती गई और खर्चा जो राजा महाराजाओं, राजा महाराजा कहीं के भी हों, खर्चा करने के लिए तो बदनाम है विद्यार्थियों। अनाप शनाप व्यय करती थी, अहंकारी थी, घमंडी थी, आमोद प्रमोद और भोग विलास में डूबी रहती थी, जिनको कहते हैं ना चमचे, चापलूस, उनके बीच में घिरी रहती थी। उसका आचरण भी ठीक नहीं था और इसी वजह से वह शीघ्र ही समूचे फ्रांस में आलोचना का विषय बन गई और फ्रांस की स्थिति बिगड़ती जा रही थी। राजा और रानी अपने भोग विलास और इन कार्यों में व्यस्त थे। उस समय जो फ्रांस का एक वित्त मंत्री बहुत योग्य है, तुर्गो, वो वित्त मंत्री था। अपने समय का प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और राजनीतिज्ञ, उसमें असाधारण साहस और योग्यता, और दो वर्ष तक इस पद पर रहते हुए फ्रांस की आर्थिक स्थिति को सुधारने का बड़ा प्रयास किया। उसने उद्योग तथा व्यापार की उन्नति के लिए इस क्षेत्र को अधिक स्वतंत्रता तथा सुविधाएँ दिलवाने और कष्टप्रद करों में कमी करने का प्रयास किया, जो जनता के लिए दुखदाई कर थे, उनको हटाने की उसने कोशिश की। फ्रांस के दिवालियेपन को दूर करने के लिए उसने राजा के सामने दो उपाय रखे। पहला, सरकारी खर्चे में की कटौती। दूसरा, सार्वजनिक धन की वृद्धि। सरकारी आय को बढ़ाने के लिए कृषि, उद्योग तथा व्यापार को बहुत से प्रतिबंधों से मुक्त करना जरूरी। तुर्गो ने बहुत से अनावश्यक खर्चे कम करके काफी धन की बचत कर ली, परंतु इससे वे सभी लोग उसके शत्रु बन गए जो अब तक अनावश्यक खर्चे पर शान शौकत का जीवन व्यतीत कर रहे थे। इसके साथ ही तुर्गो ने खाद्य सामग्री के व्यापार पर लागू बहुत से प्रतिबंधों को हटाकर अनाज के व्यापार में फ्री ट्रेड कर दिया, स्वतंत्रता का सिद्धांत लागू कर दिया।
तुर्गो ने व्यावसायिक श्रेणी का अंत कर दिया। उसने कारीगरों, दस्तकारों को नए नए उद्योग खोलने का उसने एक मोटिवेशन उनको दिया इस और वो लोग नए नए उद्योग खोलने के लिए प्रेरित हुए। तुर्गो के इस कदम से स्टोरिए, बिचौलिए तथा जो ये प्रोफेशनल्स थे, इनके नेता उनके शत्रु बन गए। ऑर्गेनाइजेशंस जो खासकर तुर्गो ने एक घृणित कर था कोरवी, जिसका नाम था, कर का नाम कोरेवी, उसको भी समाप्त कर दिया। इसके अंतर्गत कोरवी कर जो कर था, इसके अंतर्गत किसानों को बिना मजदूरी के सड़कों पर काम करना पड़ता था और स्वाभाविक है वो इसे घृणा की दृष्टि से देखते थे। अब किसानों को इस कार्य के लिए प्राइज मिलने लगा, माफ करना, उनको ये वो, पारिश्रमिक मिलने लगा। उनको उसकी जगह उनके उनको जो कहते हैं उनको परिश्रम उनका जो है वो उनको कैश मिलने लगा। इस धन की पूर्ति के लिए वित्त मंत्री ने कुलीन वर्ग तथा अन्य भूस्वामी वर्ग पर एक समान कर लगा दिए। अंत में जब 1776 के मार्च के महीने में तुर्गो ने कई विशेषाधिकारों को समाप्त करके राज्य के करों में कमी करने, नमक कर हटाने, किसानों को आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाने आदि के प्रस्ताव रखे तो समस्त विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग जो कोई टैक्स नहीं देता था, जिसकी कोई लायबिलिटीज नहीं थी, जो शान और शौकत का जीवन व्यतीत करता था, वो जो वहां का वर्ग है, इलिट क्लास, नोबल क्लास, जिसमें सामंत हैं, बड़े जमींदार हैं, कुलीन वर्ग है, वो इसका विरुद्ध हो गया। और उन्होंने जो वहां की राजकुमारी है आंतवानेत, जिसकी चर्चा हमने की थी, उसको अपने पक्ष में कर लिया, क्योंकि ये सब पार्टी करने वाले लोग थे। रानी भी उस उन पार्टियों की एक सदस्य थी और नाचने गाने मस्ती करने वाले लोग, रानी को उन्होंने अपने पक्ष में कर लिया। रानी ने और ये जो विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग है यानी कुलीन, इन्होंने मिलकर जो राजा था लुई सोलहवें पर दबाव डाला कि इस व्यक्ति को मंत्री के पद से हटा दें, तुर्गो को, जो इतना योग्य व्यक्ति था, जो फ्रांस का इतना वेल विशर था, वहाँ की प्रजा के लिए, वहाँ के किसानों के लिए, वहाँ के जो अधिकारों से वंचित लोग हैं उनके लिए जो कार्य कर रहा था, उसको उसके पद से हटा दिया गया और उसके स्थान पर नया वित्त मंत्री बना नेकर।
तुर्गो की जो हटाया पद से, उससे सुधार का मार्ग बंद हो गया। उसके स्थान पर नया वित्त मंत्री बना नेकर। वो एक पहले जो उसका पोर्ट, उसका जो प्रोफ़ाइल है, वो एक बैंकर था। बैंकिंग, ब्याज पे किस लोगों को रकम देना, लोगों की जो रकम जमा है उस पर लोगों को ब्याज देना, लोन देना, ये बैंकिंग बैंकिंग होती है। वो एक बैंकर था, उसमें दूरदर्शिता का अभाव था। नेकर ने फ्रांस की आर्थिक स्थिति को सुधारने का तो पूरा प्रयास किया, परंतु उसमें असंतोषजनक सामाजिक प्रश्नों को हल करने का उसने ना तो प्रयास किया और ना उसमें योग्यता थी। संयोग से इसी समय अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम शुरू हो गया। नेकर ने राजा को सलाह दी कि यदि फ्रांस ने खुल्लम खुल्ला इसमें भाग लिया तो फ्रांस की आर्थिक स्थिति और बिगड़ जाएगी जो पहले से बिगड़ी हुई है। परंतु राजा ने उसकी बात नहीं मानी और सरकार ने भारी कर्जा लेकर भी अमेरिकी उपनिवेशों में सहायता पहुंचाई। नेकर ने भी तुर्गो का अनुसरण करते हुए सरकारी खर्च में कमी का प्रस्ताव रखा। इस अवसर पर उसने राज्य की आय व्यय के आंकड़े अपनी रिपोर्ट सहित प्रकाशित करवा दिए अखबारों में। अब जब ये पब्लिक में आ गया कि राज्य की क्या आय है, क्या खर्चा है, किस हेड में कितना खर्चा होता है, इससे जो कुलीन वर्ग है, विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग है, उसके भी शत्रु बन गए। अब तक किसी भी मंत्री ने सरकारी आय और व्यय के आंकड़ों को जनता के सामने प्रकट नहीं किया था। नेकर की रिपोर्ट में दरबारियों को मिलने वाले पेंशन, उनके भत्तों, ये सब उल्लेख था। और यह भी कहा गया कि इसके बदले यह विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग देश को कुछ नहीं देता है, किसी प्रकार की वो सेवा नहीं करते हैं। एक बार पुनः इस विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग ने रानी से इस बारे में चर्चा की और इस मंत्री को भी जिसने कि कुछ अच्छा करने का प्रयास किया, उसको उसके पद से वंचित होना पड़ा। अगला वित्त मंत्री बनता है केलोन 1781 में।
उसकी नियुक्ति कुलीन वर्ग की तीव्र इच्छा के कारण ही की गई थी और इसमें कोई संदेह नहीं कि कुलीनों की इच्छा अनुसार कार्य करने वाला दूसरा वित्त मंत्री कोई और हुआ भी नहीं। केलोन जिस वर्ष मंत्री बना, सरकारी बजट में लगभग 16 करोड़ 20 लाख फ्रैंक, विद्यार्थियों फ्रैंक वहां की करेंसी है फ्रांस की, जैसे भारत की करेंसी है रुपया, तो 16 करोड़ 20 लाख फ्रैंक का घाटा था। केलोन ने इस समस्या का समाधान कर्ज लेकर किया। इसके लिए उसने ब्याज की दर को बढ़ा दिया, जिससे आकर्षित होकर जो पूंजीपति लोग थे उन्होंने सरकार को कर्जा दे दिया। परंतु कुछ वर्षों बाद कर्ज मिलना बंद हो गया, जिससे अगस्त 1786 में सरकारी खजाना बिल्कुल रिक्त हो गया, खाली हो गया। कहीं से कोई कर्ज मिलने की संभावना अब दिख नहीं रही थी। केलोन ने भी अब राजा को सलाह दी कि वह एक ऐसा कर लगाए जिससे तीनों वर्गों के लोगों को समान रूप से चुकाना हो, जिसमें विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग भी है उसको भी चुकाना पड़ेगा, मध्यम वर्ग को भी चुकाना पड़ेगा, और जो किसान और जो इस प्रकार के जो लोग हैं, जो कारीगर हैं, इनको भी सबको सबको चुकाना पड़ेगा। अब ये बात भी विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग को समझ नहीं आई, पसंद नहीं आई। ये फिर उनको अपने अधिकारों पर प्रहार नजर आया और वे इसके भी मंत्री हो, इसके भी विरोधी हो गए। केलोन के भी जब विरोधी हो गए तो केलोन ने समझदारी से काम लिया और अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। अब इसके बाद विद्यार्थियों स्टेट्स जनरल की बात करते हैं। इसने एक मांग रखी। स्टेट्स जनरल क्या है इसकी भी हम चर्चा भी आगे करेंगे। पहले इसकी डिमांड क्या थी। केलोन के उपरांत लोमनी दे बीने को अर्थमंत्री नियुक्त किया गया। लोमनी द बीने, लोमनी याद रखें, को अर्थमंत्री नियुक्त किया गया। उसके प्रयत्नों के उपरांत भी फ्रांस की आर्थिक स्थिति जो है उसमें सुधार नहीं हो पाया। अतः विवश होकर उसने भी राजा को नए टैक्स लगाने का सजेशन दिया, सुझाव दिया। राजा ने नए कर लगाने की स्वीकृति पेरिस की पार्लमा यानी कि पार्लियामेंट राजा ने स्वीकृति, नए कर लगाने की स्वीकृति दे दी, लेकिन जो पेरिस की पार्लियामेंट है, संसद है, उसने इन करों का घोर विरोध किया और इन्हें अपने रजिस्टर में दर्ज करने से इनकार कर दिया। तब एक नए कर अथवा नियम, विद्यार्थियों, फ्रांस में एक नियम था एक वहाँ का, कि जब तक कोई भी नियम या जो टैक्स है पार्लियामा के रजिस्टर में दर्ज नहीं हो पाता था वहाँ की पार्लियामेंट में, जब तक वहाँ नहीं हो पाता था वो रजिस्टर्ड, तब तक उसे लागू नहीं किया जा सकता था। पेरिस की पार्लियामा यानी पार्लियामेंट का कहना था कि करों को लगाने का अधिकार उन्हीं को है जो उन्हें अदा करते हैं, अतः इसके लिए स्टेट्स जर्नल का अधिवेशन बुलाया जाए। अब विद्यार्थियों, बात कि स्टेट्स जर्नल क्या है। स्टेट्स जर्नल, जिसको वहां की लैंग्वेज में एतात जनराल कहते हैं, स्टेट्स जर्नल को एतात जनराल। ये फ्रांस की एक पुरानी संस्था थी जिसका प्रथम अधिवेशन फ्रांस के सम्राट फिलिप the fair ने सन 1320 में बुलाया था। ये अधिवेशन लगातार 1614 ईस्वी तक होते रहे, लेकिन 1614 के बाद से लेकर क्रांति के पूर्व तक इसका एक भी अधिवेशन नहीं हुआ। इस संस्था का मुख्य कार्य शासन को परामर्श देना था, न कि कानून बनाना। इसमें पादरी भी थे, इसमें कुलीन भी थे और इसमें सर्वसाधारण जो सामान्य लोग हैं उनके प्रतिनिधि और बराबर संख्या में बैठते थे। किंतु विचित्र बात यह थी कि तीनों वर्गों के प्रतिनिधि एक साथ न बैठकर अपने अपने जो इनकी वर्ग हैं, श्रेणियों के हिसाब से पृथक पृथक बैठते थे। और पूरी एक वर्ग है, जैसे कुलीन वर्ग है, चाहे वो वहां पे 100 बैठे हैं चाहे 500, उनका एक वोट कास्ट किया जाएगा, एक वोट माना जाएगा। मध्यम वर्ग है, चाहे वो 2000 बैठे हैं, उनका एक वोट माना जाएगा। सामान्य वर्ग चाहे वहां पे 10,000 की संख्या में बैठा है, उनका भी एक वोट माना जाएगा। तो बैठ व्यक्तिगत रूप से मत न देकर श्रेणियों के अनुसार मत देने की प्रथा थी, अर्थात एक श्रेणी का एक ही मत माना जाता था। कुल तीन श्रेणियों के कुल तीन मत होते थे। जिस योजना अथवा प्रस्ताव को दो श्रेणियों की स्वीकृति मिल जाती, यानी कि दो मत मिल जाते, वह स्टेट्स जर्नल के द्वारा पारित स्वीकृत माना जाता था। बहुधा ऐसा होता था कि प्रथम और द्वितीय श्रेणी के जो दो मत थे, वो दोनों एक साथ हो जाते थे। और जो सर्वसाधारण वर्ग था, जिसका तृतीय श्रेणी, उस, वो, उसका जो मत है, एक पड़, अकेला पड़ जाता था और उनकी मांग स्वीकार नहीं होती थी। लुई सोलहवें ने स्टेट्स जर्नल का अधिवेशन बुलाना स्वीकार कर लिया, परंतु उस समय फ्रांस में कोई जीवित व्यक्ति ऐसा नहीं था जिसे इस संस्था के संगठन, निर्वाचन तथा मताधिकार आदि आदि के बारे में जानकारी रही हो। अतः इसके लिए एक आयोग की स्थापना की गई, जिसने पुराने फाइलों का अध्ययन किया, रिकॉर्ड को स्टडी किया और फिर संस्था के प्रतिनिधियों के निर्वाचन के बारे में अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत की। उस समय फ्रांस में दो महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा चल रही थी। एक तो यह था कि क्या पहले की भांति तीन श्रेणियों के सदस्यों की संख्या बरकरार रहेगी, और दूसरा यह कि क्या पहले की भांति पृथक पृथक बैठकें होंगी और प्रत्येक श्रेणी का एक ही मत माना जाएगा, अथवा तीनों श्रेणियों की सम्मिलित सभा होगी और व्यक्तिगत रूप से मतदान करने की व्यवस्था होगी। विद्यार्थियों, अर्थ मंत्री उस नेकर यह चाहता था कि किसी प्रकार पादरी और कुलीन वर्ग के लोग कर देना स्वीकार कर लें, उन्हें आतंकित करने अथवा सर्वसाधारण को संतुष्ट करने के उद्देश्य से उसने सम्राट को सलाह दी कि तृतीय श्रेणी के सदस्यों की संख्या दुगनी कर दी जाए। सम्राट ने उसकी इस बात को मानकर तृतीय श्रेणी की प्रतिनिधियों की संख्या को दुगना कर दिया, परंतु एक साथ बैठने की बात भविष्य के लिए टाल दी गई, जो घातक सिद्ध हुई। इस समय लुई सोलहवें ने मतदाताओं को यह भी कह दिया कि वे अपनी शिकायतों का अथवा जो भी सुधार चाहते हैं उसका एक, एक अपना वो तैयार कर ले मांग पत्र और अपने क्षेत्र से निर्वाचित प्रतिनिधि को दे दे। इस प्रकार तैयार किए गए स्मृति पत्र को फ्रांसीसी भाषा में कहियर, आपकी स्क्रीन पर कहियर कहा जाता है। एक और भी शब्द काम लिया जाता है काहियर, लेकिन आप कहियर ध्यान रखें। और अंत में 5 मई 1789 के दिन वर्साय में स्टेट्स जनरल का अधिवेशन बुलाना तय हुआ। अप्रैल महीने में स्टेट्स जनरल के प्रतिनिधियों के निर्वाचन की व्यवस्था की गई। तीन श्रेणियों ने पृथक पृथक रूप से अपने प्रतिनिधियों का निर्वाचन किया। तीसरी श्रेणी के प्रत्येक व्यक्ति को, जिसकी आयु 25 वर्ष थी, और जो प्रत्यक्ष रूप से कर देता था को मत देने का जो अधिकार है वह भी दिया गया। शेष अगले व्याख्यान में विद्यार्थियों, बहुत बहुत धन्यवाद।